Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Anu Tech Education. Anu Tech Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बच्चों से रोज बोले जाने वाले वाक्य देखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो गाइस, यदि आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। छोटे छोटे सेंटेंस हैं, प्लीज़ देखिएगा ज़रूर। ओके, चलो खेलते हैं। हम बच्चों से कहते हैं ना, चलो बच्चों खेलते हैं अब हम, तो हम कहेंगे उन्हें लेट्स प्ले, लेट्स प्ले। हम कहते हैं बच्चों को नहाने चलो या चलो नहाते हैं, इसे हम कहेंगे let's take a bath, let's take a bath. Okay, सोने चलो या हम कहते हैं बच्चों को चलो सोते हैं, let's take a sleep, let's take a sleep. जब हम बच्चों को ढूंढते हैं तो हम कहते हैं आप कहाँ हैं, आप कहाँ हैं, तो हम इन्हें कहेंगे where are you, where are you. दूर रहो, हम बच्चों को बोलते हैं कोई गर्म चीज़ होती है तो उससे हम कहेंगे दूर रहो, दूर रहो, तो हम कहेंगे स्टे अवे, स्टे अवे। जब हम बच्चों को बोलते हैं ना चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, तो हम कहेंगे go away, go away. Okay. जब सुबह उठते हैं तो हम बच्चों को बोलते हैं अपने दांत धो लो, तो हम इसी चीज़ को हम उन्हें बार बार बोलते हैं brush your teeth, brush your teeth. जब हम बच्चों से बोलते हैं अपना बिस्तर ठीक करो, तो हम उसी चीज़ को इंग्लिश में बोलेंगे make your bed, make your bed. अपना भोजन खत्म करो, हम बच्चों से कहते हैं अपना भोजन खत्म करो, finish your food, finish your food. Next word is अपना मुंह धो लो। हम बच्चों से कहते हैं चलो अपना मुंह धो लो, इसे हम कहेंगे wash your face, wash your face. हम बच्चों से बोलते हैं अपने पैर धो लो, इसे हम कहेंगे wash your feet, wash your feet. Okay, next word is जब बच्चे किसी भी चीज़ से अपना हाथ गंदा कर लेते हैं तो हम उन्हें बोलते हैं अपना हाथ धो लो, इसे हम बोलेंगे इंग्लिश में वॉश योर हैंड। हम बच्चों से कहते हैं अपना मुंह खोलो, इसे हम इंग्लिश में कहेंगे open your mouth, open your mouth. Okay. हम बच्चों से कहते हैं जल्दी करो, जल्दी करो, hurry up, hurry up. Next sentence is
हम बच्चों से कहते हैं नहा लो, इसका मतलब होगा टेक बाथ, टेक बाथ, नहा लो। नेक्स्ट सेंटेंस इज
उठ जाओ, वेक अप। हम बच्चों से सुबह बोलते हैं मॉर्निंग में उठ जाओ, उठ जाओ, तो हम इसे कहेंगे वेक अप, उठ जाओ।
ये क्या है? हम कहते हैं बच्चों से ये क्या है? What is this, what is this. Next is ये क्या है? हम कहते हैं बच्चों से ये क्या है? What is this, what is this. Next is मुझे दो। हम किसी से कुछ मांगते हैं तो कहते हैं मुझे दो, गिव मी, गिव मी। इसे चखो। हम कहेंगे इसे टेस्ट करो या चखो। इसे कहते हैं taste it, taste it. Next word है क्या हुआ। हम कहते हैं क्या हुआ। इसे हम कहेंगे व्हाट हैपेंड, व्हाट हैपेंड। हम बच्चों से कहते हैं अभी करो किसी भी काम को, अभी। उसे हम इंग्लिश में कहेंगे right now, right now. Next word है ध्यान से। ध्यान से को हम कहेंगे इंग्लिश में be careful, be careful. Next is
और कुछ नहीं। इसका मतलब होगा नथिंग एल्स। जब बच्चों को हम कहते हैं कुछ चाहिए तो वो हमसे कहते हैं नथिंग एल्स।
हम बच्चों से कहते हैं और कुछ, कुछ चाहिए, इसे हम कहेंगे एनीथिंग एल्स, एनीथिंग एल्स। इसे लो। इसे हम कहेंगे इंग्लिश में टेक इट, टेक इट। इसे लो। इसे हम कहेंगे इंग्लिश में टेक इट, टेक इट। मेरी तरफ देखो। इसे कहेंगे हम look at me, look at me. हम बच्चों को बोलते हैं इधर देखो, look here, look here. Next word is.